मित्रों नमस्कार, paavan jyotish prapat यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत है। आज का टाइटल बहुत ही आवश्यक है, ज्ञानवर्धक है, जिज्ञासा परक है और बहुत ही डिमांडेड है। आज के वीडियो के शीर्षक का नाम है स्वास्थ्य और धन के लिए लाभकारी रत्न, हेल्थ और wealth, gemstone for health and wealth. मतलब स्वास्थ्य और धन दोनों के लिए कौन सा रत्न लाभकारी है कि उसको पहने तो स्वास्थ्य और धन दोनों बढ़े, दोनों में लाभ हो। और आप जानते हो कि अब तक अनेकों वीडियो हमने दिया है, या तो हेल्थ के लिए या वेल्थ के लिए या बहुत कुछ के लिए, लेकिन अलग एक में कंबाइंड कैसे रत्न को पहने कि टू इन वन हो जाए। जी हाँ मित्रों, आप सभी जानते हो कि पुरानी कहावत है, a sound mind in a sound body, मतलब एक स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मस्तिष्क निवास करता है। और हेल्थ के बारे में कहा गया health is wealth, health is wealth, अर्थात तंदुरुस्ती लाख नियामत। अगर स्वास्थ्य है तभी आप कुछ कर सकते हो, और स्वस्थ नहीं है तो कुछ भी हो लेकिन आप नहीं कर सकते, दूसरे भले कर दें या आपको भाग्यवश कुछ भले मिला हो। तो मित्रों सबसे ज़रूरी है हेल्थ, और हेल्थ सही है तो उसके द्वारा वेल्थ, हेल्थ सही है तो ब्रेन सही है, मस्तिष्क सही है, और मस्तिष्क के द्वारा, बुद्धि के द्वारा शरीर का प्रयोग करके आप अपार धन संपत्ति कर सकते हो, स्वस्थ रह सकते हो, और कायनात की हर वस्तुएं एक स्वस्थ शरीर से प्राप्त किया जा सकता है। और स्व-, स्वास्थ्य का मतलब केवल शरीर ही नहीं बल्कि हर प्रकार से आप स्वस्थ हो सकते हो, परिवार से और नौकरी से, कारोबार, हर चीज़ से, क्योंकि वीर भोग्या वसुंधरा, ये पृथ्वी जो है वीरों द्वारा भोगी जाती है और वीर वही है जो स्वस्थ है। तो मित्रों आइए हम एक एग्जाम्पल हॉरोस्कोप लेते हैं। इसमें एक उदाहरण सहित आपको समझाने का प्रयास करेंगे कि कैसे ही एक, एक ही ग्रह में आप हेल्थ और वेल्थ के भावों को ढूंढ करके उससे रिलेटेड रत्न पहन के अपना लाभ प्राप्त कर सकते हो दोनों क्षेत्रों में। ये देखिए एक एग्जाम्पल हॉरोस्कोप है। इस जातक का डेट ऑफ बर्थ है चौदह फरवरी उन्नीस सौ पचासी, टाइम ऑफ बर्थ है आठ पैंतीस A M, place of birth है बांसी, जहाँ मैं रहता हूँ, सिद्धार्थ नगर, यूपी, इंडिया। जी हाँ मित्रों, ये मीन लग्न की कुंडली बनी है। इसमें राशियाँ यथावत है, ग्रह थोड़ा इधर उधर हुए हैं। यहाँ लग्न कुंडली है, यहाँ कस्प कुंडली है। जहाँ आवश्यक हुआ इसका प्रयोग करेंगे। मेनली हम दिए हैं पंचम का सबलाड। आपको पहले भी बताया हूँ कि स्वास्थ्य के लिए पंचम का सबलाड पहले देखिए कि आप भाग्य में क्या लेके आए हो, स्वस्थ रहना कि बीमार रहना। अगर पंचम भाव का उपनक्षत्र स्वामी एक पाँच और ग्यारह, माने एक पाँच और ग्यारह यही प्रमुख और सहायक भाव है, इन भावों का कार्येश है तो आप स्वस्थ रहोगे। थोड़ा सर्दी जुकाम होना, बुखार उखार, ये तो अलग विषय है। तो एक पाँच ग्यारह, अब इसका सबलाड शनि है। शनि में किन भावों का कार्येश है ये तो यहाँ नहीं दिया, यहाँ दिया। देखिए केपी प्लैनेट्स सिग्निफिकेटर में आप शनि को देखोगे तो शनि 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 अपने ही नक्षत्र उपनक्षत्र, लेकिन इसमें ग्यारहवां भाव आया है। शनि में ग्यारहवां भाव आया है, अर्थात एक पाँच ग्यारह में से ग्यारह भाया भाव आया है जो the best है। तो शनि सपोज कर रहा है, प्रामिस कर रहा है उपनक्षत्र। अब उपनक्षत्र स्वामी सपोर्ट कर रहा है, लेकिन हमने बार बार बताया है कि जिस ग्रह की महादशा चल रही है उसका रत्न या उससे जो रिलेटेड हो, रिलेटेड का मतलब जो महादशा स्वामी के ज्योति में हो या उसकी दृष्टि में हो या उसके राशि में हो या उसके नक्षत्र में हो या उसके उपनक्षत्र में हो या उसके उप में, मतलब इन संबंधों में से कोई भी ग्रह हो और दृष्टि ज्योति को हमने कहा है कि शीघ्र गति ग्रह के लिए चार अंश और मंद गति कोई है उसमें तो छः अंश तक डिग्री लीजिए, छः डिग्री तक ज्योति दृष्टि। और ये संबंधी ग्रह अगर हैं और उनमें अच्छे भाव आ रहे हैं तो उनका रत्न पहनिए, नहीं महादशा स्वामी में अगर ये भाव हैं तो उसका प्रथम वरीयता दीजिए। आइए देखते हैं इस जातक पर किसकी महादशा चल रही है। ये महादशा है सूर्य की, जो बाईस एक दो हज़ार उन्नीस से बाईस एक दो हज़ार पच्चीस, मतलब बाईस जनवरी दो हज़ार पच्चीस तक सूर्य की दशा है, अभी चार महीना, हम्म, दो तीन महीना। तो इस सूर्य की दशा में पहले हम सूर्य को देखें। सूर्य में अगर एक पाँच ग्यारह स्वास्थ्य के लिए और धन के लिए हमने भूल गए, धन के लिए दो छः दस ग्यारह, मेनली छः ग्यारह, छः दस ग्यारह, दो छः दस ग्यारह, ये भाव अगर आए हैं, दो ग्यारह आया, छः ग्यारह आया, दस ग्यारह आया है, ग्यारहवां ही आया है, तो आप समझ लीजिए कि वो वेल्थ भी देगा। लेकिन दो आना जरूरी है जब हेल्थ को आप ढूंढें। एक पाँच ग्यारह भी होता है, दो छः दस ग्यारह, अर्थात पाँच ग्यारह, एक ग्यारह, दो ग्यारह, छः दस ग्यारह, ये भाव हो तो वो ग्रह धन और स्वास्थ्य दोनों देगा, मतलब हेल्थ और वेल्थ। तो सूर्य में आइए हम देखते हैं। देखिए सूर्य यहाँ अगर ढूंढोगे तब भी वही बात मिलेगी। जो यहाँ सिग्निफिकेटर हम देते हैं केपी प्लैनेट्स सिग्निफिकेटर, ये वही चीज़ है जो हमारा कस्प कुंडली बताता है। आवश्यकता पड़ने पर दृष्टि देखने के लिए, ज्योति देखने के लिए लग्न कुंडली से यहाँ देखते हैं सूर्य में ग्यारहवां भाव है, अर्थात एक पाँच ग्यारह और दो छः दस ग्यारह, छठवां भाव भी है। सूर्य का नक्षत्र स्वामी मंगल है, जिसमें एक है, एक आ गया। मंगल में द्वितीय भाव है, अर्थात एक ग्यारह, दो ग्यारह, एक भी आ गया, ग्यारह भी आ गया, छः भी आ गया। तो इस तरह से सूर्य में ये भाव हैं और उसका उप नक्षत्र स्वामी को देखना पड़ेगा। इन भावों में से किन्हीं भावों को सिग्निफाई कर रहा है तभी हम उसका परामर्श, उसका उप नक्षत्र स्वामी बुध है जिसमें ग्यारहवां भाव है। देखो चार सात ये तो नहीं ठीक, फिर वो मंगल के नक्षत्र में एक दो नौ है, अर्थात ग्यारह दो एक आ गया। और बुध में स्वास्थ्य का सबसे बड़ा भाव होता है पांचवा। बुध देखो यहाँ बैठा ग्यारहवें भाव में पंचम को देख, अर्थात बुध में दृष्टि द्वारा पंचम भाव भी है, अर्थात एक पाँच ग्यारह, एक ग्यारह दो छः। सूर्य में जो एक पाँच ग्यारह से रिलेटेड भाव हैं या दो छः दस ग्यारह से नक्षत्र और उप नक्षत्र के माध्यम से परामर्श कर रहा है। अर्थात इस जातक को सूर्य का रत्न माणिक्य यानी रूबी अगर हम धारण करावें तो निश्चित रूप से हेल्थ और वेल्थ की प्राप्ति होगी। मित्रों और ढूंढेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे अनुरोध है कि अगर मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे का सब्सक्राइब बटन पुश करके बेल आइकन को पुश कर दीजिए, ऑल के बटन पर क्लिक कर दीजिए, ताकि प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन शीघ्र आप तक पहुंच जाए। वीडियो पसंद आवे तो लाइक करिए, मित्रों को शेयर जरूर करिए और मेरे खुशामद खुशी के लिए एक प्यारा सा कमेंट जरूर दी कीजिए, मैं उसका उत्तर देता हूँ, आपके मित्रगण गवाह हैं। और वीडियो को स्किप करके मत भगाएं, ये भूल मत करिएगा, क्योंकि जो जानकारी आप प्राप्त करना चाहते, जो लाभ आप लेना चाहते हो वीडियो से, स्किप करके नहीं मिल सकता, क्योंकि आप भगाओगे उसी बीच सबसे महत्वपूर्ण जानकारी आपकी छूट जाएगी। तो मित्रों एक काम करिए, आगे एक आध ग्रहों को और ढूंढते हैं। सूर्य की दशा तो जनवरी 25 तक है, अर्थात सूर्य की दशा 22 जनवरी 25 तक, 22 जनवरी के बाद चंद्रमा की 10 वर्ष तक, तो चंद्रमा को तो देख ही लेते हैं, इसमें सूर्य का रत्न आप पहन लीजिए, लेकिन चंद्रमा में भी आप देखो, चंद्रमा 9 5 अर्थात पांचवा भाव है, चंद्रमा बुध के नक्षत्र में से 11 भाव है। अभी हमने बताया बुध की दृष्टि में पांचवा, ये इसका उप नक्षत्र स्वामी राहु 2 2 और 11 बता रहा है। छठवां भाव भी सूर्य, अर्थात 2 6 11 और 9 5 11 5 भी आ गया। इस तरह से चंद्रमा में भी 1 5 11 2 6 11 सब भाव हैं। सूर्य की दशा समाप्त होने के बाद मोती धारण करना पड़ेगा इस जातक, क्योंकि सूर्य को हमने देखा है बारीकी से, चंद्रमा से रिलेटेड नहीं है, नहीं उसी माणिक्य से काम चल जाता, लेकिन इनको मोती धारण करा, करना पड़ेगा, माणिक्य उतार देंगे, क्योंकि जो उपयोगी नहीं है उसको पहनने से लाभ नहीं होगा, हो सकता हानि हो जाए। तो इनको अच्छे क्वालिटी का मोती धारण करना हो। देखिए चाहे मोती हो चाहे माणिक हो, मैं बताता हूँ 6 कैरेट से अधिक अर्थात 7.25 रत्ती नेचुरल हो, लाइफ टेस्टेड हो, सर्टिफाइड हो, और माणिक ट्रांसपेरेंट होगा, मोती ट्रांसपेरेंट नहीं होता। अच्छी क्वालिटी का मोती लीजिए। माणिक तो को पीली धातु में जड़वाइए, सोना में, पीतल में, कांसा में, जो येलो मेटल है, लेकिन मोती को सिर्फ चांदी में जड़वाना है। माणिक को पहनना है इस अंगुली में, रिंग फिंगर जो अनामिका है, मोती को पहनना है छोटी अंगुली में। और माणिक को रविवार के दिन पहनना है सूर्य मंत्र से अभिमंत्रित करके, और मोती को सोमवार के दिन पहनना है चंद्र मंत्र से अभिमंत्रित करके। सूर्य का मंत्र है ओम सूर्याय नमः, छोटा सा मंत्र, और चंद्रमा का मंत्र है ओम सोम सोमाय नमः। दोनों रत्न नेचुरल हो, अच्छी दुकान से हो, तो निश्चित रूप से आप पहनोगे, काम करेगा, हेल्थ वेल्थ सही रहेगा, आप दुनिया में यश, मान, पद, प्रतिष्ठा, धन, समृद्धि, स्वास्थ्य सब प्राप्त कर लोगे, ये मुझे विश्वास है, आशा है और मेरा अनुभव और अभ्यास है। मित्रों, वीडियो लंबा न हो, इस नाते आज का टॉपिक यही समाप्त करता हूँ। पुनः मिलूंगा एक नए टॉपिक के साथ एक दो दिन बाद। अब तीसरे दिन वीडियो दे रहा हूँ, दो दिन गैप करता हूँ, तो तीसरे दिन जरूर प्रतीक्षा करिए, शाम तक वीडियो आ जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद, हार्दिक शुभकामनाएं।